अब हम सिग्नल्स को ढूंढ रहे हैं। जब वो मिल जाएंगे तो हमें नजदीकी लोकेशन का पता चल जाएगा।
कलेक्टिवली 24 ऑफिसर शहीद हुए हैं।
यूएसए में एडवांस बुकिंग ओपन होते ही सिर्फ कुछ ही मिनटों में सारे थिएटर्स हाउसफुल हो गए। उसके बाद मेकर्स ने यूएसए के साथ साथ कनाडा में भी एडवांस बुकिंग खोलने का फैसला किया। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है और वो ये ट्विस्ट है कि अब अमेरिका और कनाडा दोनों में ही लिमिटेड एडवांस बुकिंग खोली गई है। अभी तक अमेरिका के सिर्फ दो ही शहरों में एडवांस बुकिंग ओपन हुई है और अब बाकी जितने भी शहर हैं वहाँ लिमिटेड एडवांस बुकिंग खोली गई है और कनाडा में भी ऐसा ही किया गया है, जिसका रिएक्शन मेकर्स को बहुत तेज़ी से मिल रहा है। साथ ही मेकर्स ने पहले दिन के ओवरसीज़ कलेक्शन को लेकर अपने मन में गोल सेट कर लिया है। मेकर्स ने कनाडा के अंदर 2.2 मिलियन डॉलर की बॉक्स ऑफिस ओपनिंग का गोल रखा है। पठान जो शाहरुख खान की लास्ट रिलीज थी, उसने यूएसए और कनाडा में पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर 1.5 मिलियन डॉलर कमाए थे, यानी कि 14.50 करोड़ रुपए, और 2 मिलियन होते हैं 16 से 17 करोड़। तो आप खुद सोच सकते हैं, अगर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में यूएसए और कनाडा से ही पहले दिन इतना कलेक्शन आ जाए तो ये फिल्म डेफिनेटली पहले दिन ही 100 करोड़ से ज़्यादा की कमाई करेगी। उसके बाद मेकर्स का प्लान है कि कुछ दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड jawan की एडवांस बुकिंग खोली जाए। जब 15 अगस्त को सेकंड सॉन्ग आएगा तो उसके बाद मेकर्स ये फैसला लेने वाले हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार जर्मनी और रशिया जैसे देशों को मेकर्स अपने टारगेट में रख रहे हैं। इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि पठान मूवी ने ओवरसीज से 400 करोड़ कमाए थे, जिसके पीछे की वजह one and only Shahrukh Khan है। इसलिए मेकर्स अपनी रणनीति में ओवरसीज पर फोकस कर रहे हैं। वेल, इस पर आपका क्या कहना है, कमेंट्स में ज़रूर बताएं।